मैं आत्मा, मास्टर, ज्ञान सूर्य हूँ, मैं अपने प्रगुटी रूपी सिहासल पर चमक रही हूँ, मुझा आत्मा से शक्ति शाली ज्ञान की किर्णे निकल रही है, मैं सूस कीज़ेगा, और मेरी संपून देह मैं समा रही है, अब मैं आत्मा इस देह और देह की दुनिया को छोड़ कर चली जाती हूँ, अपने पिता सर्व शक्तिमान ग्यान सूर्य श्यो बाबा के पास, मैं मास्टर ग्यान सूर्य आत्मा आ गई हूँ, परमधाम मैं, अपने पिता के पास, उनका तेज़स्वी स्वरूप कितना सुन्दर है, बाबा के सूक्ष्म स्वरूप से, शक्ति शाली लाइट निकल रही है, बाबा की एक एक शक्ति शाली किरन बहुत पावर्फुल है, जैसे सूर्य के समेप जाते ही, हर वस्तु जल के नस्ट हो जाती है, सूर्य की पावर्फुल किरनों से, हर प्रकार के कीटानों, जीवानों, सहची समाप्त हो जाते हैं, सूर्य की रौष्णी से, अंदकार समाप्त होकर, प्रकाश फैल जाता है, ठीक इसी तरह मैं आत्मा भी अनुभव कर रही हूं, परमात्म शक्तियों का प्रकाश मुझा आत्मा के अंदर से, अज्यानता के अंदकार को नस्ट कर रहा है, बाबा की शक्ति शाली केर्णे, मुझा आत्मा में व्याप्त, एक एक विकार के की टाणूओं को, पूरी तरह चला कर डस्ट कर रहा है, मैं आत्मा पूरी तरह बाबा की स्वरूप पर एकाक्र हूं, मैं अनुभव कर रही हूं, बाबा की शक्ति शाली केर्णों को, बाबा के तेज से, मैं आत्मा पवित्र हो रही हूं, मेरे तमो प्रधान संसकार नस्ट हो रही है, मैं अनुभव कर रही हूं, जैसे धदकती आग में किसी चीच को डाल दिया जाए, तो कुछी सेकेंड में वो नस्ट हो जाती है, जलकर राक हो जाती है, वैसे मैं आत्मा भी ग्यान सूर्य के समीप आते ही, अपने अंदर के समस्त विकारों के अंश वंश को, बहुत दीब्रगती से नस्ट होते देख रही हूं, मैं अनुभव कर रही हूं, बाबा के शक्ति शाली स्वरूप से, जो तेजस्वी प्रकाश निकल रहा है, वो मुझ आत्मा के अंदर से एक एक विकार को नस्ट कर रहा है, मैं आत्मा हलकी होते जा रही हूं, पाप कर्मों के बोच से मुप्त हो रही हूं, मुझ आत्मा को बहुत हलका पनफील हो रहा है, मैं बाबा के स्वरूप रिकाक्र हूं, बाबा मुझ आत्मा मैं अपना गुणों और शक्तियों का प्रकाश भर रही है, मैं भी गुणों के सागर शिव बाबा की तरह गुणों से भर पूर हो चुकी हूं, अब मैं आ जाती हूँ वापिस अपनी देह मैं और परमात्म शक्तियों को पूरी देह मैं फैला रही हूं, शरीर के रोम रोम में इश्वरिय शक्तियां समा चुकी है, मेरा शरीर भी रोग मुक्त हो चुका है, शक्ति शाली बन चुका है।